Dear student, we have to discuss about the hands on. हम टीचिंग लर्निंग प्रोसेस की बात कर रहे हैं, उनके इफ़ेक्टिवनेस की बात कर रहे हैं और हर एक का जो एक रोल है उसके ऊपर बात कर रहे हैं कि different type of the teaching method जो हैं और टेक्निक्स जो हैं वो क्या क्या रोल प्ले कर सकती हैं। हमने डिस्कशन के ऊपर बात की, हमने स्टोरी टेलिंग के ऊपर बात की, अब हम बात करते हैं hands on learning with doing. अब देखिए, एक बात याद रखें, जब हम स्किल्स की बात करते हैं तो स्किल्स बुनियादी तौर पर माइंड मसल कोऑर्डिनेशन है। अब माइंड मसल कोऑर्डिनेशन जो है वो हैंड्स ऑन लर्निंग के बगैर नहीं हो सकता। या दूसरे लफ्ज़ों में मैं ये कह दूं कि लर्निंग विद डूइंग के प्रिंसिपल को अगर आप सामने नहीं रखेंगे तो आप स्किल्स डेवलप नहीं बन कर सकते। देखिए, हमने कॉग्निशन की बात की, हमने बिहेवियर की बात की। बिहेवियर एक बहुत अच्छा रोल प्ले करता है स्टोरी टेलिंग की सूरत में, कि जब आप स्टोरी सुनाते हैं बच्चों को तो उसमें उनके बिहेवियर में चेंज आती है। जब आप डिस्कशन करते हैं तो आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि यहाँ पे कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो इस बच्चे के अंदर इनकलकेट हो रही हैं और कौन सी नहीं हो रही। लेकिन जब हम स्किल्स की बात करते हैं तो स्किल्स के लिए हमें लर्निंग विद डूइंग की तरफ जाना पड़ेगा। अब छोटे लेवल के ऊपर जो है बच्चों के अंदर स्किल्स जो है वो डेवलप करना या यूँ समझ लें इनकॉर्पोरेट करना उसके अंदर, ये काफ़ी मुश्किल काम है। अगरचे ये करिकुलम का एक हिस्सा है, करिकुलम के अंदर बताया जाता है कि यहाँ पे हम हैंड्स ऑन से क्या क्या चीज़ें लर्निंग आउटकम्स ले सकते हैं, लेकिन अगर हम दूसरे तमाम टीचिंग स्ट्रेटजीज़ को सामने रखें तो उसके मुकाबले में ये थोड़ा डिफ़िकल्ट है। अब देखें, मैं उसके आपको एग्जांपल देना चाहूँगा कि राइटिंग जो है वो एक स्किल है। बच्चे के माइंड में ए है, आपने बच्चे से कहना है कि ए लिख के दिखाओ।
अब ये क्या है? ये माइंड मसल कोऑर्डिनेशन है। यहाँ पे we need the more help skills develop करने के लिए हमें ज़्यादा हेल्प करनी पड़ेगी। और किस हवाले से? नंबर एक, उसे मोर इंगेज करना पड़ेगा वे टू लर्न। फिर हमें रिटेंशन बढ़ानी पड़ेगी। तो फ़र्ज़ करेंगे आज हमने हाथ से पकड़ के उसको समझा दिया तो उसको रिटेन भी करना है, उसने उसकी रिटेंशन भी चाहिए। फिर हमें इसी में क्रिटिकल थिंकिंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग को भी प्रैक्टिस करना है कि एक वे वो है आपका जो आप बता रहे हैं, और दूसरा भी है कि आप उसको हैंड्स ऑन देते हैं और उसको कहते हैं कि जी आप उसकी अप्रोच देखना चाहते हैं कि जी आप इसे करें और करने के बाद आप देखेंगे आप कैसे करते हैं, तो वो अपने अंदाज में भी उससे सीखेगा। तो लिहाजा हमारी जब स्किल्स डेवलप करनी होगी तो हमें वहाँ पे हैंड्स ऑन की टेक्निक यूज़ करनी।